नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज 22 नवंबर झारखंड विधानसभा का इक्कीसवां स्थापना दिवस। 22 नवंबर को झारखंड विधानसभा का इक्कीसवां स्थापना दिवस है। बता दें, झारखंड के पहले स्पीकर इंदर सिंह नामधारी को छोड़ अन्य किसी को अब तक दोबारा विधानसभा स्पीकर का दायित्व नहीं मिल पाया है। वर्तमान में रविंद्रनाथ महतो झारखंड के स्पीकर हैं। बता दें, झारखंड के पहले विधानसभा अध्यक्ष इंदर सिंह नामधारी ने स्पीकर के तौर पर तीन बार दायित्व का निर्वहन किया। बिहार से झारखंड अलग राज्य बनने के बाद सबसे पहले इंदर सिंह नामधारी झारखंड विधानसभा अध्यक्ष बने। इनका कार्यकाल 22 नवंबर 2000 से 29 मार्च 2004 तक रहा। इसके बाद 4 जून 2004 से 11 अगस्त 2004 रहा। वहीं तीसरा कार्यकाल 15 मार्च 2005 से 14 सितंबर 2006 तक रहा। वहीं वर्ष 2008 में इंदर सिंह नामधारी को उत्कृष्ट विधायक के सम्मान से सम्मानित भी किया गया। मौसम विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटे में अधिकतम सापेक्षिक आर्द्रता बानवे प्रतिशत जबकि न्यूनतम उनचास प्रतिशत रही है। बता दें, पूरे राज्य में सबसे कम तापमान गोड्डा का रहा है। विभाग ने बताया कि अगले दो तीन दिनों में रात का तापमान दो से तीन डिग्री सेल्सियस बढ़ेगा। हालांकि इसके बाद रात के तापमान में कमी आएगी। तापमान तीन से चार डिग्री नीचे गिरेगा। झारखंड में बढ़ेगा आयुष्मान भारत का दायरा। झारखंड के सीएम hemant Soren ने कहा कि आयुष्मान भारत का दायरा बढ़ेगा, कई और अस्पतालों का इम्पैनलमेंट किया जाएगा। इससे मरीजों को अपने ही राज्य में अत्याधुनिक चिकित्सा सुविधा मिल सकेगी। रांची के बरियातू रोड स्थित हिल व्यू अस्पताल के नए trauma and critical care unit का उद्घाटन करते हुए उन्होंने ये बातें कही। बता दें, झारखंड के सीएम hemant Soren ने कहा कि राज्य में लोगों को बेहतर चिकित्सीय और स्वास्थ्य सुविधाएं मिले, यह सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। इसमें निजी अस्पतालों द्वारा दी जा रही सुविधाएं एवं सेवाएं काफ़ी मायने रखती है। उन्होंने कहा कि आयुष्मान भारत का दायरा बढ़ेगा, कई और अस्पतालों का इम्प्लीमेंट किया जाएगा। नवंबर महीने में कोरोना से दूसरी मौत। झारखंड में काफ़ी हद तक कोरोना वायरस संक्रमण पर काबू पाया गया है। इसके बावजूद कभी कभार कोरोना संक्रमण से मौत की खबर भी आ रही है। बता दें, राज्य में नवंबर महीने में कोरोना वायरस संक्रमण से दो लोगों की मौत हो गई है। राज्य में अब तक इक्यावन सौ चालीस लोगों की मौत कोरोना से हुई है। हालांकि अब राज्य में 130 एक्टिव केस हैं। बता दें, नवंबर महीने में झारखंड में दो लोगों की मौत कोरोना वायरस संक्रमण से हुई। इसके तहत 15 नवंबर को एक कोरोना संक्रमण की मौत हुई थी। वहीं 20 नवंबर को दूसरे कोरोना संक्रमण की मौत हुई है।
झारखंड में नक्सलियों का उत्पात 23 से 25 तक फिर रहेगा बंद। एक करोड़ के इनामी प्रशांत बोस और उनकी पत्नी शीला मरांडी गिरफ्तारी के विरोध में भारत बंद के पहले दिन माओवादियों ने लातेहार और चक्रधरपुर में आईडी ब्लास्ट कर रेल पटरी क्षतिग्रस्त कर दी है। बता दें, अब माओवादी पोलित ब्यूरो सदस्यता प्रशांत बोस और उनकी पत्नी शीला मरांडी गिरफ्तारी के विरोध में पूर्व रीजनल कमेटी ने 20 नवंबर को भारत बंद बुलाया था। अब भाकपा माओवादी की बिहार, झारखंड, उत्तरी छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश सीमांत रीजनल कमेटी के प्रवक्ता मानस ने बयान जारी कर 23 से 25 नवंबर तक बिहार, झारखंड, उत्तरी छत्तीसगढ़ व उत्तर प्रदेश में बंद का ऐलान किया है। खूंटी के अड़की में पुलिस कैंप के पास फायरिंग। खूंटी के कोचांग में पुलिस कैंप में नक्सलियों ने फायरिंग की है। बता दें, पुलिस कैंप के जवानों ने भी तत्काल जवाब देते हुए नक्सलियों पर निशाना साधकर फायरिंग किया। हालांकि अंधेरे का फायदा उठाकर नक्सली वहां से भाग निकले। बता दें, मुठभेड़ में कोई हताहत नहीं हुआ है। दोनों ओर से लगभग 100 राउंड गोलियां चली है। मुठभेड़ के बाद रविवार को सुबह से ही क्षेत्र में सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। घटना की जानकारी मिलने के बाद एसपी आशुतोष शेखर सहित कई पुलिस पदाधिकारी कोचांग पहुंचे। पलामू के चैनपुर थाना में जोरदार धमाका, चार चौकीदार समेत पांच जख्मी। झारखंड के पलामू जिले के चैनपुर थाना परिसर में ब्लास्ट हुआ है। बता दें, इस हादसे में चार चौकीदार समेत पांच जख्मी हो गए हैं। इसकी जानकारी मिलते ही पुलिस के वरीय अधिकारी घटनास्थल के लिए रवाना हो गए। घायलों का अस्पताल में इलाज चल रहा है। बता दें, पलामू एसपी चंदन कुमार सिंह ने बताया कि चैनपुर थाना परिसर में सफाई के दौरान आग जलाई गई थी। किसी बोतल के फट जाने से ब्लास्ट की आशंका है। वैसे पूरी मामले की जांच की जा रही है। 150 घंटे की रिमांड खत्म, प्रशांत बोस समेत छह नक्सलियों का कराया गया मेडिकल टेस्ट। नक्सलियों के शीर्ष नेता प्रशांत बोस उर्फ किशन दा के 150 घंटे की रिमांड अवधि खत्म हो गई है। बता दें, इसके बाद सरायकेला पुलिस द्वारा उसे मेडिकल जांच के लिए सरायकेला सदर अस्पताल लाया गया, जहां से कोर्ट में पेश करने के बाद सरायकेला जेल भेज दिया जाएगा। जानकारी के अनुसार प्रशांत बोस को पेशाब में जलन की शिकायत है। इसका यूरिन टेस्ट कराया गया। इस दौरान सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम हैं। मतदाता सूची में नाम जुड़वाने के लिए कैंप। फोटो मतदाता सूची का विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम एक नवंबर से जारी है। इसे लेकर रविवार को सभी बूथों पर विशेष शिविर लगाया गया, जहां बीएलओ ने लोगों द्वारा दिए गए आवेदन को लिया। हालांकि आवेदन देने वालों की संख्या कम थी। बता दें, कम लोग ही केंद्र पर पहुंचे थे। अधिकतर समय बीएलओ को लोगों का इंतजार करना पड़ा। मतदाता सूची में नाम जुड़वाने के लिए नवंबर माह में पाँच स्पेशल कैंप लगवाए जा रहे हैं, जो 20 नवंबर, 21 नवंबर, 27 नवंबर और 28 नवंबर शामिल हैं। बता दें, 24 नवंबर को दिव्यांगों के लिए विशेष शिविर लगाया जाएगा।
झारखंड में कोरोना के तेरह नए केस मिले हैं, जबकि पंद्रह मरीज स्वस्थ हुए हैं, वहीं एक मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 130 है। बता दें, भारत में दस हज़ार चार सौ अठासी नए केस मिले हैं, जबकि बारह हज़ार तीन सौ उनतीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। कोरोना की संभावित तीसरी लहर से पहले वैक्सीनेशन में तेजी। रांची सहित पूरे झारखंड में कोरोना की संभावित तीसरी लहर से बचाव के लिए वैक्सीनेशन का कार्य तेजी से किया जा रहा है। बता दें, प्रतिदिन सूबे के जिलों में कैंप लगाकर लोगों को टीका लगाया जा रहा है। रविवार को ग्रामीण क्षेत्र में सबसे अधिक वैक्सीन देने की व्यवस्था की गई। शहर में दोनों वैक्सीन मिलेगी, जबकि ग्रामीण इलाके में सिर्फ कोविशील्ड दिया जाएगा। बता दें, सिर्फ रांची के कुल उनसठ केंद्रों पर तेईस हज़ार एक सौ बीस वैक्सीन दिए जाएंगे। इनमें शहरी क्षेत्र में कोवैक्सीन दो हज़ार व कोविशील्ड तिरासी सौ बीस और ग्रामीण क्षेत्र में कोविशील्ड चौदह हज़ार आठ सौ शामिल हैं। खूंटी में होगा हॉकी खिलाड़ियों का चयन। झारखंड खेल प्राधिकरण की ओर से राज्य सरकार द्वारा खेल को बढ़ावा देने के लिए संचालित हॉकी के आवासीय व सेंटर ऑफ एक्सीलेंस केंद्र के लिए बालक व बालिका वर्ग के हॉकी खिलाड़ियों के चयन के लिए शिविर का आयोजन किया जाएगा। इसके तहत खूंटी जिले में 22 व 23 नवंबर को चयन प्रतियोगिता होगी। बता दें, 22 नवंबर को 10 से 12 वर्ष व 14 से 20 वर्ष आयु वर्ग वाले बालक और 23 नवंबर को 10 से 12 वर्ष व 14 से 20 वर्ष आयु वाली बालिका के लिए बिरसा कॉलेज खूंटी में शिविर लगाया जाएगा। शिविर सुबह 9 बजे से होगा। चयनकर्ता के रूप में एकलव्य हॉकी केंद्र रांची के मुख्य प्रशिक्षक द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित नरेंद्र सिंह सैनी, राज्य खेल समन्वयक साझा ओलंपिक मनोहर टोपनो और अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खिलाड़ी जस्टिन केरकेट्टा शामिल होंगे। 18 दिसंबर को मुख्यमंत्री का घेराव करेंगे शिक्षक। अखिल झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ की प्रदेश कार्य समिति की बैठक प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र चौबे की अध्यक्षता में रांची में हुई। बैठक में 18 दिसंबर को मुख्यमंत्री hemant सोरेन का घेराव करने का निर्णय लिया गया। बता दें, स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव के आदेश प्राथमिक विद्यालय के स्कूल टाइमिंग को बढ़ाने का उपस्थिति सभी वक्ताओं ने इसका विरोध किया। साथ ही इस फरमान के खिलाफ और प्रारंभिक शिक्षकों को वर्षों से प्रमोशन, कॉमर्स शिक्षकों सहित एमएससीपी का लाभ नहीं देने, उत्क्रमित वेतनमान शिक्षकों को देने, अंतर जिला स्थानांतरण, उर्दू शिक्षकों के नियोजन के गैर योजना में बदलने के लिए प्रमोशन से रोक हटाने, उत्क्रमित विद्यालय में प्रभार की समस्या, एमडीएम बोरा जमा के खिलाफ के समर्थन में सीएम घेराव का ऐलान किया जाएगा। प्रारंभिक शिक्षक एक बार फिर रांची की सड़कों पर उतरेंगे।
शिक्षकों को परेशान करने की नीयत बन गई है शिक्षक संघ। राज्य के सरकारी स्कूलों के लिए शिक्षा विभाग ने समय सारणी में बदलाव किया है। इस बदलाव के कारण अब शिक्षकों को छुट्टी के बाद बच्चों के घर जाने के बाद भी एक घंटे स्कूल में अतिरिक्त समय गुजारना होगा। समय सारणी में किए गए बदलाव के तहत अब राज्य में दो समय निर्धारित किए गए हैं। पहले तीन तरह की समय सारणी के तहत स्कूलों का संचालन होता था। सरकार के इस फैसले का शिक्षक संघों ने कड़ा विरोध किया है। कोरोना से पढ़ाई को हुए नुकसान की होगी भरपाई, सीएम। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा है कि राज्य सरकार बच्चों की समस्याओं और चिंताओं पर नजर रखी हुई है। विशेषकर झारखंड के बच्चों की शिक्षा जो महामारी के कारण बाधित हुई है, उसकी भरपाई कैसे हो, इसके लिए राज्य सरकार काम कर रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार स्कूलों में सभी बच्चों को सुरक्षित एवं सकारात्मक वातावरण में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सुनिश्चित करने के लिए सभी जरूरी उपाय कर रही है। राज्य सरकार चरणबद्ध तरीके से विद्यालयों में पठन पाठन प्रारंभ करने का प्रयास कर रही है। धन्यवाद।